पूरी ताकत ब्रहबान के बारे में और जानने के लिए लगा रहे हैं न्यूट्रोन स्टार क्या होता है चंदर क्रहन के दोरान क्यों लालो जाता है चंदरमा और फिर से नासा ने कहां ढूंड निकाला पानी तो आएए ढूंडते हैं इन सवालों के जवाब लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रह है ये सच है कि आज तक हम वाम होल को पाने में सक्षम नहीं हुए है जब 19-20 सदी का दोर चल रहा था तब सभी वैग्यानिक न्यूटन के बताया गए रास्ते पर चल रहे थे सारे वैग्यानिक न्यूटन के गनित और न्यूटन के खोजे गए वस्तूओं पर हद से ज्या आपको ये सुनकर जरूर वाम होल मज़िदार लग रहा होगा पर अभी तो शुरुआत है कहा जाता है कि वाम होल की मदद से हम समय यात्रा भी कर सकते हैं जी हां हम समय यात्रा भी कर सकते हैं जी हां और ये तभी मुम्किन होगा जब हम वाम होल को ढून लेंगे की बौने ग्रह प्लूटो से भी ठंडा है यूरेनस पर अत्य दिक ठंड सूर्य के इसकी दूरी और इसकी कम आंत्रिक गर्मी के कारण होती है और सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह यूरेनस गैस का एक विशाल गोला है और इसका व्यास लगभग 50,724 किलो मीटर है जो इसे हम अत्य दिक मौसम बदलाव होते हैं यूरेनस आकार में प्रित्वी से 63 गुना बढ़ा है और अपने चलों की वजह से खुबसूरत भी लगता है प्रित्वी के सूर्य की दूरी लगभग 15 करोड किलो मीटर की है जबकि यूरेनस से सूर्य की दूरी लगभग 3 अरब किलो मी माउंट एफरेस्ट के बाहर से भी अधिक होता है ये एक संकुचित घनत्व के कारण प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन मिलकर निउट्रोन में परिवर्टित हो जाते हैए इसलिए इन्हें neutron star कहा जाता है जब किसी भी तारे का वास्तिविक वसन 5-8 गुना तक अधिक होता है तो उसमें supernova नामक घटना के कारण बहुत भारी विस्भोट होता है जिससे उस तारे का बहुत थोड़ा हिस्सा बच जाता है जिससे इसका घनत्व तथा गुरुत्वा ग होता है इसके बारे में नाजा ने खुलासा किया है इसके साथ ही यह भी बताया है कि कि इसकारण चंद्र ग्रहंड के दिखाए देता है वहीं सुभा और शाम के दौरान हमें सूर्य लाल रंका दिखाए देता है इस घटना को रेले स्केटरिंग कहा जाता है यही घटना जो हमें नीले आकाश को नीला और सूर्यस्त को लाल बनाती है उसी के चलते चंद्र ग्रहन के दौरान चंद्रमा लाल हो इस चंदर ग्रहन के बाद 2025 तक कोई दूसरा पूंड ग्रहन नहीं होगा जबकि इस आंशिक चंदर ग्रहन होगे नमबर पांच फिर से नासा ने कहां ढूंड निकाला पानी नासा के जेमस वेब स्पेस टेलिसकोप ने मुख्य एस्टरॉइड बेल्ट में मौजूद एक धूमकेतु बर्फ की पानी को सूरे के इतने करीब रिजर्व कर सकते हैं लेकिन अब तक इसका कोई पुखता सबूत नहीं मिला है। वीडियो कैसे लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही रोचक और मज़दार वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्ते